रगवर सरकार के प्रयास से इस इसलाके से नकसलियों का सफाया किया गया जिसका सीधा असर पहारी के बीच बसे गाउँ में दिखाए दी रहा है जहां लोग नकसलियों के ड़से पलायन के लिए मुझबूर थे वो अब वन उत्पात के ज़र्गे कमाई कर रहे हैं लोहर दगा से नकसलियों के खात्मे से गाउं के लोगों की जिंदकी अब पट्री पलोट रही है सबसे जादा प्रभावित जंगल और पहडी के बीच बसे गाउं थी जहां नकसलियों के डर से पलायन करने वाले लोग अब धीरे धीरे वापस आ रहे हैं और वन उत्पात के जरीए रोजगार से जुड़ रहे हैं जंगल की लकड़ी, फल, जड़ी बूटी और इन दिनों बीडी पत्ते से इनकी कमाई हो रही है सलगी पंचायत के 35 परिवारों को बीडी पत्ता से रोजगार मिला है जंगल अला पाटी था तो पहले अतना थम लोग नए घूश रहे हैं तो पुलीस के अथी से हम लोग पता उता तोर रहे हैं पुरा काम हम लोग कार रहे हैं दरसल नकसरीयों के फर्मान के चलते जंगल से तेंदू पत्ता तोड़ने ग्रामीर नहीं जाते थे नकसरीयों के डर से सलगी पंचायत के गाउं वीरान हो गए थे आज वहाँ चहल पहल है सरकार की यूजनाओं से चुड़कर अब ग्रामीर आत्त निर्भर हो रहे हैं पाले तो हम लोग को जंगल क्या गोचने के लिए भी बहुत डर भाय लगता था और वो मने उग्रवादी के चलते हैं अभी तो क्या बोलते हैं से रगवार सरकार इतना भी कंट्रोल कर दिये हैं कि अभी हम लोग को जंगल में गोचकर जंगल में जो भी है दत्वान हुआ बीड़ी पत्ता हुआ ये सब करके अभी हम लोग कोच अपना रोजी रोटी बहुत अच्छा से चल रहा है रगवार सरकार की योजनाओं से नकसल प्रभावित क्षेतर में सडक, बिजली और पानी जैसी मुलभूत सुधाएं उपलब्ध है नई दिशा के तहट जिले के दो दर्जन हार्टकोर नकसली सरेंडर कर चुके है विकास की योजनाओं से गाउं में पलायन खत्म हो गया है और अब बच्चे स्कूल जाने लगे है ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया